Hello बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे Indian coast guard, Navik, GD, DB और यांत्रिक के बच्चों के लिए मैथ्स के एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को। और आज का हमारा चैप्टर होगा परसेंटेज। यह परसेंटेज का लेक्चर नंबर वन है। इससे पहले हमने आपके लिए और भी लेक्चर्स को दिए हैं डिफेंस चैप्टर्स पे, तो जिन्होंने भी अभी तक उन सभी लेक्चर्स को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो में बढ़ते हैं। और वीडियो में बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ video Acha lage तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो में। और वीडियो में बढ़ने से पहले आपसे एक बात कहना चाहेंगे कि ये जो आपका परसेंटेज का वीडियो होगा लेक्चर नंबर वन, इसमें हम आपको बेसिक को सिखाएंगे, परसेंटेज को सिखाएंगे कि आखिर परसेंटेज कैसे बनाते हैं, क्वेश्चंस परसेंटेज से रिलेटेड, और परसेंटेज को से जो उटपटांग क्वेश्चंस बनते हैं जिसके मीनिंग ही समझ में बच्चे को नहीं आता है, उन सभी रिलेटेड क्वेश्चंस को आपको समझाएंगे। ठीक है, तो ये क्वेश्चंस, ये आपको जो लेक्चर्स होंगे वो बहुत ही ईजी होने वाले हैं। बस इसके यहाँ पे जो भी लैंग्वेजेस सिखाए जाएंगे उस लैंग्वेजेस को सीखिएगा कि आपको एग्जामिनेशन में अगर इस लैंग्वेज से आ जाए तो आप उसको कैसे डील करें। ठीक है, और आपको परसेंटेज के बेसिक बेसिक क्वेश्चंस यहाँ पे करवाए जाएंगे। फिर आगे की तरह जैसे हर एक वीडियो में बताते थे हम आपको, फिर धीरे धीरे लेवल को बढ़ाएंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर वन की ओर बढ़ते हैं। A salary is fifty percent more than B. A का जो सैलरी है वो पचास परसेंट ज़्यादा है बी के सैलरी से। ठीक है, how much percent it is B salary less than A. तो कितना परसेंट जो होगा बच्चे बी का सैलरी वो ए से क्या होगा बच्चे, कम होगा। ठीक है, फिर से पढ़ते हैं क्वेश्चन को कि ए का सैलरी जो है वो पचास परसेंट ज़्यादा है बी के सैलरी से। ठीक है, तो हम लेट करते हैं कि बी का जो सैलरी होगा, बी का जो सैलरी होगा बच्चे वो कितना होगा, एक्स होगा। तो ए का सैलरी कितना होगा, ए का सैलरी, ए का सैलरी क्या होगा, X plus fifty percent of X, यही होगा ना। या फिर आपको सिंपली इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं one fifty percent of X. बात वही हुआ, दोनों के लिए एक ही चीज़ होगा। जैसे यहाँ पे पहले से सॉल्व कीजिएगा तो एक्स प्लस क्या आएगा, देखिए ये दोनों जो अभी हमने जो पॉइंट को लिखा है इस दोनों पॉइंट में बच्चे को प्रॉब्लम होता है। ये क्या करते हैं, सोचते हैं कि ये लिखे कि या लिख, ये लिखे, कुछ भी लिखिए, दोनों लिखिएगा, देखिएगा वैल्यू आपका सेम ही आएगा। जैसे आपको पहले वाले के लिए एक्स प्लस क्या हो गया, फिफ्टी परसेंट ऑफ एक्स, यानी fifty upon hundred into X, तो कितना हो गया बच्चे आपका, ये पॉइंट से पॉइंट कर जाएगा, फाइव टू जा टेन, तो क्या हो गया थ्री एक्स अपॉन टू। ठीक है, और यहाँ से क्या होता है आपका one fifty upon hundred into X, यही होगा। तो वन एक से ये कट गया, ये हो गया फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव टू जा टेन, तो यही क्या आ गया आपका थ्री एक्स बाई टू। तो देखना दोनों से हमें three x by two, three x by two ही मिला है। तो आप किसी भी वर्ड को यूज कीजिए, किसी भी लैंग्वेज को यूज कीजिए, या तो वन को यूज कीजिए, सॉरी या तो वन को या तो टू को, किसी को यूज कीजिए, दोनों के लिए वैल्यू बात ही बराबर होते हैं, दोनों के लिए वैल्यू सेम ही आते हैं। तो क्या हो गया हमारा, जो ए का सैलरी होगा वो क्या होगा आपका थ्री एक्स बाई टू। ठीक है बच्चे, मार्केट नहीं चल पा रहा है इसके कारण थोड़ा सा राइटिंग गड़बड़ हो जा रहा है, इसके कारण सॉरी।
ये खुद से बनाया हुआ मार्कर, इसके कारण थोड़ा सा प्रॉब्लम इसमें हो जाता है, ठीक है। चलिए, तो एज का salary three x by two मिल गया, तो आपको कहा जा रहा है कि how much percent B salary less than A, तो बी का सैलरी जो होगा वो कितने परसेंट कम होगा ए से, बी का सैलरी कितने परसेंट होगा कम ए से। तो हम कैसे निकालेंगे, एज के सैलरी में से ए के सैलरी में से बी का सैलरी घटा लेंगे, ठीक है, और उसको डिवाइड कर देंगे ए के सैलरी से और इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तभी हमें पता चल जाएगा किसी का परसेंटेज कैसे निकालते हैं। पूछा जाता है कि how much times ये, ये आपका कोई भी क्वांटिटी डिक्रीज कर गया या डिक्रीज कर गया, how much percentage, कितने परसेंटेज से वो हमारा क्वांटिटी डिक्रीज कर गया इंक्रीज कर गया। तो क्या करते थे, पहले वाले को लिखते थे, फिर क्या करते थे बाद में बी को जो भी कहता था उसको घटाते थे, फिर नीचे वाला क्या करते थे, पहले वाले को हम लिख देते थे, ज़्यादा माइनस कम वाला अपन ज़्यादा वाला, यही करते थे, ज़्यादा माइनस कम वाला अपन ज़्यादा वाला। तो ज़्यादा ए का है, फिर बी का है, फिर क्या है नीचे ज़्यादा वाला, ज़्यादा माइनस कम, तो ज़्यादा ए का हो गया, कम बी का हो गया, और फिर नीचे ज़्यादा वाला, ठीक है। तो ज़्यादा माइनस कम अपन ज़्यादा वाला, ठीक है। तो इस तरह से हम करते हैं। तो ये हमारा एज का सैलरी हो गया माइनस बी का सैलरी अपॉन एज का सैलरी, ठीक है। तो एज का सैलरी कैसे निकालेंगे, ए का सैलरी कैसे निकालेंगे, रुक जाइए पहले मार्कर्स को चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा, एक सेकेंड बच्चे। हाँ चलिए यहाँ से हम लिखेंगे, ए का सैलरी क्या हो गया हमारा three x by two minus x है बी का सैलरी, और ये हो गया आपका थ्री एक्स बाई टू, ये इंटू हंड्रेड है, ओके। तो ये आपका एक्स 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 से एक्स समय कट गया, और three by two minus one कितना होता है बच्चे आपका वन बाई टू होता है, नीचे क्या होता है थ्री बाई टू है इंटू हंड्रेड है, टू से टू कट गया तो ये क्या हो गया हंड्रेड बाई थ्री परसेंटेज। ये सभी परसेंटेज है, ये सभी क्या है परसेंटेज में है। तो हंड्रेड बाई थ्री परसेंट यानी कहने का मतलब ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया हंड्रेड बाई थ्री परसेंट। तो यानी जो हमारा बी का सैलरी होगा वो कितने ए के सैलरी से हंड्रेड अपॉन तीन परसेंट से कम होगा, यानी thirty three point something, thirty three point three three, तो इस इतने से क्या होगा वो कम होगा, ठीक है। तो कैसे बनाना है आपको समझ में आ रहा है, किसी के भी आपको decreasement in percentage less than increment in percentage ऐसा कभी क्वेश्चन आए तो जैसे यहाँ पे कहा जा रहा है कि कितने से आपका क्या होगा बच्चे, आपका लेस हुआ डिक्रीज हुआ, तो आप कैसे निकालिएगा, ज़्यादा वाला माइनस कम वाला कीजिएगा, अपन ज़्यादा वाला कर दीजिएगा, गुने क्या कर दीजिएगा हंड्रेड कर दीजिएगा, ठीक है। वहाँ से आप इस तरीके से निकाल सकते हैं परसेंटेज को। तो ये एक परसेंटेज का बेसिक क्वेश्चन है, आपको परसेंटेज पता है कि परसेंटेज क्या होता है, ठीक है। थोड़ी देर रुक जाइए बच्चे, कॉल आ रहा है। तो ठीक है बच्चे, नॉर्मल परसेंटेज तो आपको निकालने आता था, तो देखिए कॉल आ गया था थोड़ा सा इसके कारण सॉरी। तो नॉर्मल परसेंटेज तो निकालने आता है, लेकिन इस टाइप से रिलेटेड क्वेश्चंस में बच्चे परेशान हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं कि इंक्रीजमेंट इन डिक्रीमेंट कैसे निकाले। तो इस तरीके से आपको इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट वाले क्वेश्चंस को निकालना होता है। तो चलिए कुछ और भी उटपटांग क्वेश्चंस को देख लेते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चंस डिफरेंट तरीके के डिफरेंट लैंग्वेजेस में पूछे जाते हैं। तो देखिए यहाँ कहा जा रहा है what will is the fraction of twenty percent. तो ट्वेंटी परसेंट का फ्रैक्शन क्या होगा, तो बस सिंपल सा बात है, ट्वेंटी परसेंट का फ्रैक्शन कहा जाए तो आप क्या कीजिए twenty into one upon hundred कर दीजिए, तो क्या हो गया ये कट जाएगा, टू क्या हो जाएगा टू फाइव या टेन, तो क्या हो गया one upon five is the fraction of twenty percent. तो क्या होगा option number B. Simple question था, ये फ्रैक्शन निकालने वाले क्वेश्चन ऐसी टाइप के आते हैं, तो इसी तरीके से आपको बनाना होता है। नेक्स्ट कहा जा रहा है the ratio five upon twenty express as percentage is equal to.
The ratio five is to twenty express as percent equals to, यानी आपको फाइव इज टू ट्वेंटी के रेशियो को परसेंट में चेंज करने हैं। तो फाइव इज टू ट्वेंटी को परसेंट में चेंज करने के लिए जब भी कहा जाए तो आप के, के, के जी इसको फाइव इज टू ट्वेंटी को आप फाइव अपॉइंट ट्वेंटी लिख दीजिए। क्या लिखिए, फाइव इज टू ट्वेंटी को आप फाइव अपॉइंट ट्वेंटी लिख दीजिए, ठीक है। तो हम फाइव अपॉइंट ट्वेंटी लिख देंगे। फिर क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे किसे, आपको परसेंटेज में कहा जा रहा है तो परसेंटेज में कभी भी कन्वर्ट करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं। तो ये टू से, सॉरी ये जीरो से जीरो कट गया, ये क्या हो गया टू से फाइव टाइम्स कट गया, तो क्या हो गया फाइव इंटू फाइव, इतना क्या हो गया आपका परसेंटेज हो गया। तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव परसेंट, क्या हो गया ट्वेंटी फाइव परसेंट, यानी ऑप्शन नंबर सी। तो ऐसे आपको क्या करना है, आपके रेशियो को परसेंटेज में कन्वर्ट करने हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Half of one percent written as decimal is, half of one percent. Question को लैंग्वेज को समझिएगा, बेहद ही अच्छे लैंग्वेज के क्वेश्चन है। तो ये अगर लैंग्वेज को नहीं समझेंगे तो क्या होगा, वहीं पे आप गलती कर देंगे, ठीक है। तो half of one percent, one percent का हाफ, वन परसेंट का हाफ को डेसिमल में कन्वर्ट करना है तो one half of one percent, इसके लैंग्वेज इसी तरह लिखेंगे तो इसको कैसे लिखेंगे, one by two into one upon hundred, half of one percent यही हो गया। तो ये क्या हो गया आपका बच्चे, वन अपॉन टू हंड्रेड, और वन अपॉन टू हंड्रेड को जब हम डेसिमल में लिखने की बात कहेंगे तो zero point zero zero five, क्या होगा zero point zero zero five. आप इसको कन्वर्ट कीजिएगा डेसिमल में, जब आप क्या कीजिएगा वन को डिवाइड दीजिएगा टू हंड्रेड से, तो क्या आएगा आपका zero zero sorry zero point zero zero five आ जाएगा, ठीक है। तो क्या हो गया, हमने one percent of half of one percent of decimal में कन्वर्ट किया, कितना आता है जीरो पॉइंट जीरो जीरो फाइव, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। ये कुछ आपके बहुत छोटे वीडियो रहेंगे और इसमें आपको हमने कहा ना कि आपको जैसे कुछ लैंग्वेजेस को सिखाएंगे जो उटपटांग लैंग्वेज में क्वेश्चंस देते हैं और कुछ आपके परसेंटेज के बेसिक को बता देंगे। यहाँ पे है what is fifteen percent of thirty four, तो ये भी एक क्वेश्चन अच्छा सा है, क्वेश्चन आता है, ये नॉर्मल क्वेश्चन है भले ही है, लेकिन क्या है आपको ये भी एक लैंग्वेज वाले क्वेश्चन होते हैं, इसे हम कैसे डील करते हैं। तो देखिए fifteen percent of thirty four, thirty four का फिफ्टीन परसेंट यानी आप कह सकते हैं fifteen percent of thirty four, यानी चौंतीस का पंद्रह परसेंट क्या होगा। जैसे देखिए हंड्रेड का हंड्रेड आपको बताएं कि फिफ्टी परसेंट ऑफ हंड्रेड, हंड्रेड का फिफ्टी परसेंट क्या होगा, तो ये तो बच्चे देखते ही बता देंगे क्या होगा, सौ का फिफ्टी परसेंट क्या होगा, पचास होगा, यानी वन बाई टू पचास कह सकते हैं आप। तो फिफ्टी परसेंट यानी फिफ्टी अपॉन हंड्रेड इंटू सौ करेंगे तो सौ से सौ कर दिया, क्या हो गया पचास आ गया। तो सौ का फिफ्टी परसेंट पचास होगा, सौ का थर्टी परसेंट कितना होगा, सौ का थर्टी परसेंट थर्टी होगा, क्या होगा सौ का थर्टी परसेंट थर्टी होगा। सौ का twenty five percent of hundred कितना होगा, twenty five percent of hundred, तो twenty five upon hundred into hundred, ये हंड्रेड से हंड्रेड कर गया, कितना हो गया ट्वेंटी फाइव, तो पच्चीस परसेंट ऑफ सौ का पच्चीस होता है। इसी तरह आपको चौंतीस परसेंट ऑफ पंद्रह का निकालना है, सॉरी पंद्रह परसेंट ऑफ चौंतीस का निकालना है, तो पंद्रह अपॉन हंड्रेड कर देंगे, गुने क्या कर देंगे बच्चे चौंतीस कर देंगे, ठीक है। तो मार्कर चेंज कर लेते हैं और क्या करेंगे इसे हम सिंप्लीफाई करेंगे। कैसे करेंगे सिंप्लीफाई, चलिए देख लेते हैं।
तो ये क्या हो गया, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और कितना हो गया, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव टू जा टेन हो गया। ओके, नेक्स्ट क्या है आपका, ये टेन टाइम्स कर जाएगा और ये कितना हो जाएगा आपका, थर्टी फोर को जब टू से डिवाइड करेंगे तो कितना होगा, सत्रह टाइम्स। क्या हो गया, सत्रह गुने तीन, सत्रह गुने तीन इक्यावन हो गया, अपॉन क्या हो गया, दस हो गया। तो ये कितना हो गया, फाइव पॉइंट वन या फिर फाइव पॉइंट, इसको आप फाइव पॉइंट वन जीरो भी लिख सकते हैं, एक और जीरो लगा दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो फाइव पॉइंट वन जीरो लिखेंगे हम। तो क्या हो गया हमारा डेसिमल, क्या हो गया फाइव पॉइंट वन जीरो, यानी ऑप्शन नंबर ए। क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो पंद्रह परसेंट ऑफ चौंतीस का कितना होगा, फाइव पॉइंट वन होता है, ठीक है। तो चलिए, ये कुछ आपके कुछ क्वेश्चन थे, बेसिक क्वेश्चन थे, और कह सकते हैं आप जो कुछ लैंग्वेज वाले क्वेश्चन थे तो उसको हमने आपको यहाँ बताने का कोशिश किया है। क्वेश्चन नंबर वन जो था वो बेहतरीन क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था। वन नंबर क्वेश्चन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और पाँच नंबर से थोड़ा आने का चांस है, लेकिन ये क्या आते हैं, एक नॉर्मल क्वेश्चन हो जाते हैं, तो हो सके कहीं पाँच नंबर क्वेश्चन से पूछे, लेकिन वन वाले नंबर जो क्वेश्चन है उससे क्वेश्चन क्या किया जाता है बच्चे, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को रखते हैं यहीं पे, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में लिखकर आप हमें जरूर बताइएगा। तो thanks for watching my video. तब तब तक के लिए देखिए बच्चे, एक नया क्वेश्चन यहाँ पे है, चलिए इसको बाद में डील करेंगे। तो thanks for watching my video बच्चे, तब तक के लिए बाय बाय।